Hello class twelfth students, determinant के थर्ड एक्सरसाइज के फिफ्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में बेसिकली एक डिटर्मिनेंट दिया है और बोल रहा है कि इनमें चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ये जो ए दिख रहा है ये एक्चुअली में को फैक्टर है। तो डिटर्मिनेंट निकालने का मैंने आपको तरीका बताया हुआ है कि जो भी आप रो या कॉलम चूज़ करेंगे उसी के को फैक्टर से आपको मल्टीप्लाई करना होता है। जैसे मान लीजिए मैं ये कॉलम चूज़ कर रहा हूँ, ये रो चूज़ कर रहा हूँ, A one one, A one two और A one three, A one one, A one two और ए वन थ्री मैं चूज़ कर रहा हूँ। तो ए वन वन का ही cofactor that is capital A one one plus A one two का ही cofactor that is capital A one two plus A one three का ही cofactor that is K capital one A one three, यही यूज़ करना होता है। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, जहाँ जो, जो ये इंडिस होगा वही ये भी इंडिसेस होगा। समझिए मैं क्या कहना चाहता हूँ, जो यहाँ पे इंडिसेस होगा वही यहाँ पे भी होगा, जो यहाँ पे होगा वही यहाँ पे भी होगा, जो यहाँ पे होगा वही यहाँ पे भी होगा। क्या ऑप्शन नंबर ए में ऐसा कुछ दिख रहा है, बताइए? नहीं दिख रहा है। यहाँ वन वन है तो यहाँ थ्री वन है। पहला ऑप्शन तो वैसे ही गया तेल लेने, इसको मारिए गोली, ये गलत है। क्या ये तीसरा ऑप्शन दिख रहा है, टू वन तो यहाँ वन वन, तो ये भी गया तेल लेने, ये भी गलत है। ठीक है, यहाँ पे देखिए वन वन है तो यहाँ पे भी वन वन है, लेकिन यहाँ पे वन टू है तो यहाँ पे टू वन है, तो ये भी तो गलत है। तो ये वाला ऑप्शन भी गया, तो चौथा ऑप्शन सही होगा। चौथा ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। देख भी सकते हैं आप, यहाँ वन वन है तो यहाँ पे भी वन वन है, यहाँ पे टू वन है तो यहाँ पे भी टू टू है, थ्री वन है तो यहाँ पे भी थ्री वन वन है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।